हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू अवी क्लासिस मैं रजित कमार अप लोग का बहुत बहुत सौध करता हूं आज में जारकन बोट जो जारकन बोट के विद्धार थे हैं और जो 2020 में एक्जाम देने वाले हैं उसके लिए यह जो वीडियो है बहुत ही महत्पूर होने वाली है अभी कुछ बाते बता रहा हूं जो कि आपके लिए बहुत महत्पूर्ण है यह जो कोसिन हम आप लोगों को लेकर आया जो महत्पूर्ण प्रश्ट वन लाइनर का जो हम लोग चैप्टर वाइस करके लाएं जिसे कि मेरा पहला डे क्लास है जिसे हम बताए ताब लोग को नमोंबर शें आपको वीडियो मिलेगी जो कि आज वन नमोंबर है मैं आपको वीडियो प्रवाइड कर रहा हूं तो यहां पर हम लोग पहले चैप्टर के बारे में बात करें जिसका नाम है रश्यानिक अभी किरिया एंस अमिगरन इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यह वन लाइनर अगर आप पढ़िएगा तो कितने मांक्स आप इससे गैन कर शकते हैं अगर इस वन लाइनर को हम लोग पढ़ते तो कितने मांक्स हम लोग को गैन कर शकते हैं 15 मांक्स क्यों 15 मांक्स देख करेंगे जो कि लगवों 15 वीडियो के आसपास आपका यह रहेगा क्योंकि 15 चैप्टर है 15 16 चैप्टर है आपके साइन्स के तोहरी चैप्टर वाइज कर दिया है ताकि आपको सरल हो जाए तो यह पूर 15 वीडियो देखेगा तो पंदर माक्स अपका कवर हो चाहिए और हाँ इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको पीडियाप चाहिए जैसे अगर आप पीडियाप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा मेरे वाट्सव ग्रूप म नहीं है अगर आप को चाहिए कि यह नहीं है को इस सारा टडियाप देते हैं ताकि हम लिखने में समय आ वीर्थ करें इसको याद कर ले उसके बाद को प्रैप्व करें तो इसके लिए यह हम क्या कि पीडियो कूरसल हलं मतलब के आपको कुछ पीडियो करने हो जो निश्री करते हैं मोलोग बीडियो और इस वीडियो को मोग देखते हैं जैसे कि ये हाँ पहसोपकर Dieses को कुछ नियम को पूरा करने के लिए संतुलित क्या जाता है जैसी कि हमारे पास कोई एक your सब्सक्राइब करना पड़ेगा कैसे तो से अगर इसको मल्टिप्लाइ कर देंगे तो यहां पर चार होगे मेरा है तो यहां पर दो कर देंगे तो दो चार मेरा कि है अगर कोई पदारत है या तो कोई भी समिकरन है जो अभिकारक के तत्व जो होगा और ये परती फल करते और परती फल या उत्पात बोसकते यह दोनों का जो हो दो आपस में बराबर होना चीज़ क्यों कि हम लोगों पता है ना तो दर्मान को हम लोग create कर सकते नहीं destroy मतलब नाथ लोग बना सकते नहीं उसको नश्ट कर सकते हैं तो यह हमेंसा याद रखे दर्मान यह संतुरीत इसलिए करते क्योंकि दर्मान सनक्षिन नियम को प्रतिपाधित करना पड़ता है अब आता है नेक्स्ट कोशन क्या आता है किसी पदार्त में ऑक्सिजन का निश्कासन क्या कालाता है अगर माले जी कोई पदार्त है जिसे कि EPA coo plus Hu2 है अब यहां पर देखते हैं ऐडरोजन से यहां पर निश्कासन होगा है उसको Saustia के उपक्रमान से निश्कासन और यहां तो तो इसको क्या कहेंगे अगर किसी पदार्त उंसी फिल्यका लगा होता है जन से आक्सिजन का हट जाना अगला कोशन को स्वासन करते हैं यह किस परकार की रशन्यक अभी कि रिया है जैसे हम लोग स्वेशन करते हैं सांश लेते हैं सांश लेते हैं तो ऑक्सिजन हमारे सरीर के अंदर जाती है और सरीर के अंदर क्या होता है जो हम लोग अविकिरिया के साथ साथ उसमा उत्पन होता है तो उसको हम लोग क्या करते है उसमा छेपी अविकिरिया तो यह हमारा क्या हो गया उसमा छेपी अविकिरिया तो यह तीन कोशन था आपको समझ में आ गया अब आते हैं हम लोग अगले कोशन पर अगला कोशन मेरा फर्स नमर क plus Cuединck term ओप आपे एक चीज़ ज्यान रखना विस्थापन क्यों होती है क्योंकि देखे जो अधिक अभिक्रियसिल धातु होते उत टत्व वह किया करते कम क्रियसिल झात रत्दम को किसी योगिक से स्को विस्थापीद करते हैं को कहते शील है ततव है लेकिन यह जो है आईरन जो है यह क्या अधिक है तो यह क्या करेगा यहाँ पर कॉपर को भी स्थापित कर देगा और अलग होगो अभी जो आइरन है सलफेज के साथ जूड जाएगा और यह बनाएगा आईरन सलफेट तो एक देख सकते हैं यह हमारा क्या अगा विस्थापन अविकिर्या का एक अग्जामपल होगा है इस प्रकार से आप बहुत सारे लिख सकते हैं अब नेक्स्ट आता है कि अगला copper sulphate का अन्वική सूत्र क्या होगा अन्विक सूत्र copper cellpate है तो यह होगा COSO4 तो यहाँ पर अगर हम लोग answer लिखें तो यह क्या होगा COSO4 next question के बाद करें क्या कहता है कि हमारे पास एक समिकरन दिया गया है इसको संतुलित करना संतुलित करना जिसे यह sodium हो गया water है और NaOH और H2 तो यहाँ पर अगर देखें sodium ले लेते हैं hydrogen ले लेते हैं और oxygen ले लेते हैं ठीक है और इस side का इधर side वाले को इधर वाले side में क्या है यहाँ पर अगर देखा जाए sodium लेते हैं oxygen ले लेते हैं और hydrogen ले लेते हैं अगर यहाँ पर देखे sodium sodium कितना एक है और इधर hydrogen तो है और यहां पर औक सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के लिए यहां पर hydrogen कितना है एक है और यहां पर दो है even में करना है चार करना है इसको हम लोग क्या करते है दो से multiply कर देते हैं तो यहां पर हो गया 2 hydrogen और 2 कितना हो गया चार ठीक है तो यहां पर 4 हो गया और यहां पर hydrogen कितना है 2 इसको 2 से multiply कर दे दो दोने कितना चार अब जीसे इसको दो से मल्डिप्लै कियें तो दो कितना गया नैट्रोजन भी हो गया सोडिया भी तो वह आपको एक बना के दिखाएं अब आते हैं लोग अगले कोशिन पर और उनको देखते हैं इन सारे को हम erase करते हैं और अगले question पर चलते हैं अगर यहां पर अगला question देखें तो कहता है कि up chain यहां पर दो सब्द आपको बहुत ही confuse करेगा इसलिए इस दो सब्दों को आप समझेगा एक हो गया up chain दूसरा हो गया up chain ठीक है यह दोनों सब्दों को अगर समझ जाते हैं तो य कभी दिक्कत नहीं होगा तो up chain और up chain जैसे कि आप हम एक एक्जामपल लेते हैं जिसे हम आपको लिए थे Cu plus H2O ठीक है तो यह बनाएगा Cu O plus H2 अगर यहां पर देखें यहां से अगर देखें ऑक्सीजन का निसकासन हो गया Oxygen का Oxygen का हरास हो गया इसको हरास बोलते मतलब oxygen निकल गया और अगर यहां पर देखा जाए तो oxygen का अगर जूड़ गया oxygen का ब्रिदी हो गया ठीक है तो यहां पर दो ही सब्द हैं कमी अगर ऑक्सिएन की कमी हो गया तो क्या कहलाएगा अपचेन लेकिन ऑक्सिएन के अगर बिर्दी हो गई तो क्या कहलाएगा उपचेन दूसरे सब्दों में अगर हैडोजन की बिर्दी हो गई तो अपचेन और हैडोजन की कमी हो गई तो क्या कहलाएगा उपचेन तो यहा यहां पर देखा है S2O oxygen यहां से हर्ट के hydrogen मिल रहा है oxygen के हरास हुआ इसको कहेंगे अप्चेन यह सब्द आपको बहुत ही confusion करेगा तो अप्चेन समझ में आ गया तो अब देखें यहां पर इसका जो जा आंसर होगा वह क्या होगा यह देख सकते हैं को यहां पर देख सकते हैं सी यू कॉपर हो गया यह ओक्सिजन हो गया यहां से क्या हो रहा है कॉपर में जूड जा रहा है तो क्या होगा copper oxide मना रहा है तो यहां से oxygen से क्या हो रहा है hydrogen यहां पर कम हो रहा है दो था है यहां पर घट रहा है तो यह copper क्या हो गया उप्चेइत हो गया मतलब यहां पर क्या हो गया अप्चियन हो गया यहां पर oxygen क्या हो गया तो आप इस example को भी लिख सकते हैं next question पर आते हैं अगला अगला जो question होता है करता है लोहे लोहा oxygen से संयोग करके क्या बनाता है low oxide क्या बनाता है low oxide या तो इसको आप ली सकते हैं Fe2O3 इसको low oxide बोलते हैं जैसे कि यहां पर हम आपको example लिखे हैं next question आता है आपका कि अगर हम लोग भोजन के पाचन के दोरन की इस परकार की अभी किरिया हमारे सरीर में होता है तो भोजन के पाचन के सब्सक्राइब क्या होता है हमारा अभगटन होता है क्या होता है अभगटन तो आजन मेरे क्या हो जागा अभगटन और अभगटन को ही वियोजन का आता है यहां पर इस सब्द को हम लोग कभी कभी वियोजन मिल जागा आपको लिखा हुआ अब चलिए हम लोग इसको अगले कोशन पर आते हैं और इसको देखते हैं तो इसको सारे को इरेज कर देते हैं और हम लोग अगले कोशन को देखते हैं पहला कोशन यहां पर आता है कि किसी अभी किरिया में ऑक्सि बिर्दी मतलब ओपचेन ठीक है तो यहां पर हम लोग का हरास हो रहा है तो क्या होगा यहां पर देखते हैं अगर हरास हो रहा है तो अपचेन होगा लेतल नेक्स्ट कुशें ओपreichen को रोकने वाले पदार्थो को क्या कहते है जैसे कि क्या कोई बी आक्सिजिन को बिरुदी करने जैंकर रोकता है तो सको क्या कहते है फड़ती ऐक्या कहारति नेक्स्ट कोशन आता है कि आलू की चीप्स में कौन सी कैस उससे क्या ना वंब entrepreneur तो अगर oxygen रहेगा उस थेली में जहां पर अगर चेपस यह खाद पदार दाता है तो वो क्या करेगा उसे अभी किरिया करके उसको गंदीत यह खराब कर देगा इसलिए उस गैस को निकाल लिया जाता है और क्या करता है nitrogen gas उस थेली के अंदर डाल दे जाता है अब आता है next question और उससे react करके उसको संचारित करना start कर देता है next जो अगला कोशन आता है कि NO2 जो होता है यह दूआ की से रंका होता है जो अनुट का जो दूआ आता है यह होता आपका भूरे रंका क्ले अमें निग्स्ट आता है कि भोजन में उपस्तित कार्भो हईर्डिरट की टूटरने पर क्या मिलता है अगर भोजन में जो हमारा कार्भो हईर्डरेट उपस्तित आता अगर वह टूट जाता है तो हम लोगम मिलता है glucose ठीक है next question और यहां पर कोशन क्या होता है समापत होती है तो आप यहां पर देख सकते हम लोग क्या कहें कि जो चैप्टर वन से जितनी मोस्ट प्रोस्पेक्टिव कोशन था उनको हम लोग बता दियें अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को सबसे पहले आपको क्या करना लाइक करना है और दोस्तों तक भी सेयर कर दीजे और अगर आपको पीडियेप चाहिए तो उसके लिए हम आपको बताएं नीचे वीडियो लगा हुआ है उस वीडिय झाल झाल